कावा साकी निंजा 650 एक स्पोर्ट्स बाइक है जो भारत में 7,12,000 रुप्ये की शुरुआती कीमत पर उपलब्ध है यह केवल एक वेरियंट और एक रंग में उपलब्ध है कावा साकी निंजा 650 में 649 CCBS 6 इंजन लगा है जो 67.3 बेचपी की पावर और 64 NM का टॉक जनरेट करता है फ्रन्ट और रियर डिस्क ब्रेक के साथ कावा साकी निंजा 650 एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम के साथ हाता है इस निंजा 650 बाइक का वजन 196 किलोग्राम है और इसमें 15 लीटा की फ्यूल टैंक शमता है कावा साकी इंडिया ने 2023 निंजा 650 को बहतर राइडर एड्स और एक नए प्राइस टैग के साथ हमारे बजार में लॉंच किया है 2023 मॉडल पर बहतर राइडर एड्स में दोस्तरिय कर्शन नियंतरन प्रणाली शामिल है जो दोहरी चैनल ABS टक्नीक में शामिल है इस बीच 2023 संसकरण में पिछली संसकरण से एक LED हैडलाइट एलेडी टेल लाइट और ब्लूटूथ सक्षम रंग TFT डिस्पले बरकरार है स्टाइली की बात करें तो 2023 निंजा 650 को अंतराश्ट्रिय बाजारों में तीन रंग मिलते हैं Metallic Matte Griffin Steel Graveys with Eboni पल रोबोटिक वाइट मेटलिक मेट फ्लेट रॉग रस्टोन एंड Eboni और के आर्टी एडिशन जो Eboni के साथ Lime Green Paint का इस्तिमाल करता है हाला कि भारतिय बाजार में केवल एक रंग विकल्प मिलता है Lime Green डिजाइन अपरिवर्थित रहता है और 2023 Ninja 650 में Twin Pod Headlight Full Ferrand एक Muscular Fuel Tank एक Split Style Seat और एक Compact Exhaust का नस्तर बरकरार है विनिर्देशों में भी कोई बदलाव नहीं किया गया है क्योंकि Ninja 650 पहले से ही नवीनतम उत्सरजन मानकों का अनुपालन करता है 649 CC Parallel Twin Liquid Cooled Engine 6 Speed Gearbox से जुड़ा हुआ है और यह 8000 RPM पर 67 BHP का अधिक्तम आउटपुट और 6700 RPM पर 64 NM का पीक टॉक पैदा करता है Hardware में 41 mm Telescopic Front Forks और Suspension कारियों को संभालने के लिए Preload Adjustable Rear MonoShock शामिल है Breaking Duty के लिए Front में 300 mm Dual Disc Brake और Rear में 220 mm का सिंगल रोटर दिया गया है Motorcycle को Steel Trailless Frame के आसपास बनाया गया है जिसमें 15 लीटर का इंधन टैंक है और वजन पैमाने को 196 kg कर्ब पर रखा गया है इस जापानी Motorcycle को सीधा खत्रा नहीं है हाला कि यह नए लॉंच किये गए Moto Morini Escape और Simizo के समान मूल्य सीमा में प्रतिस्परधा करता है हमारे विडियो को देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूले हम आपके समर्थन की सराहना करते हैं धन्यवाद